जय Shri Mahakal. Hello my YouTube family, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो welcome है मेरे न्यू ब्लॉग में। तो आज सुबह सुबह बनाने जा रही हूँ, बेटी स्कूल चली गई है और बैगन ला रखी थी पिछले मार्केट, तो सोच रही हूँ इस बार भरते बनाती हूँ, भरता बनाती हूँ बैगन का। काफ़ी टाइम हो गया, कुछ लिट्टी जैसा स्वाद नहीं लिया, तो लिट्टी तो नहीं बनाने वाली हूँ, पर लिट्टी का मसाला ज़रूर बनाऊँगी और उसके पराठे बनने वाले हैं। तो बने रहिएगा, ये रेसिपी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है और ठंड में इसको खाने का मज़ा ही अलग है। तो हल्की हल्की सी गुलाबी सी ठंड होने लगी है, तो ये चीज़ें खाने की बड़ी इच्छा होती है और मुझे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो आज बनाने जा रही हूँ चोखा और भरता चोखा, चोखा ही बोलते हैं वैसे तो। चोखा बनाऊंगी बैगन आलू का थोड़ा अलग तरीके से, और जैसे मतलब अगर आप आग में पकाते हो ना, कुछ वैसा ही बनाऊंगी। मेरे पास कंडे वंडे तो है नहीं, तो मैं गैस में ही तवे में रख के पकाने वाली हूँ और उसका मसाला लिट्टी का तैयार करूँगी, उसके पराठे। तो सबसे पहले तवे को चढ़ा दिया चूल्हे पर और यहाँ पे मैंने आयरन का तवा यूज़ किया था, यानी लोहे का तवा। और बैगन, आलू, टमाटर को अच्छे से धो लिया था और चीरा लगा लिया था यहाँ पे बैगन में, क्योंकि चेक भी करना रहता है ना कि कहीं इसमें कीड़े वगैरह ना हो, तो हल्का हल्का सा ऊपर से कट लगा लिया था। और ये बिल्कुल अंदर तक अच्छे से पक जाता और इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया था ताकि भाप से आधा पक जाए और आधा रोस्ट होके पक जाए। और यहाँ पे मैंने एल्युमिनियम का ढक्कन लगा दिया था। बैगन, आलू, टमाटर आराम से ये पकता रहेगा। पहले तो पानी छोड़ेगा, फिर पानी ख़त्म होने के बाद ये आराम से रोस्ट होके अलट पलट के मैं इसको सेक लूँगी अच्छे से। और इधर दूध का पैकेट रखा हुआ तो धो करके फिर इसे भी चढ़ा दूँगी ताकि फटे नहीं, काफ़ी टाइम हो जाएगा तो फटने का भी डर रहता है। और साथ ही तैयार कर रही थी यहाँ पे दाल, तो टमाटर वगैरह दो छील लिए थे और थोड़ी सी दाल बनाऊंगी, अरहर की दाल, बच्चे खाते हैं ना, तो यही दिखा रही थी कि यहाँ पे टमाटर मैंने छील के यूज़ किए हैं। और कई बार इनका छिलका ना छोटा छोटा हो जाता और फिर निकालने में दिक्कत होती, तो इसलिए मैंने छील के ही डाला है। और इस समय टमाटर अच्छे टाइट वाले मिल रहे हैं तो छिल भी जाते हैं आराम से। और इधर भरता आराम से पक रहा है। इसमें मैंने एल्युमिनियम का भगोना यूज़ किया है, स्टील का नहीं किया। स्टील का अगर करो तो कई बार चटकने का भी डर रहता है। अगर मोटा नहीं है स्टील का आपका भगोना वगैरह तो एलुमिनियम का ही मैं यही यूज़ करती हूँ। तो इसे भी एक साइड में चढ़ा दिया, बीच में दाल चढ़ा दी है। और यहाँ चेक कर रही थी मैं भरते को, यानी कि जो चोखे के लिए बनाया है ना, तो बस इसे पलट रही थी। इसका पानी ऑलमोस्ट ख़त्म होने लगा है और ना टमाटर फटने लगे हैं, यानी ये ऑलमोस्ट पक चुके हैं। थोड़ा सा और हो जाएगा, पूरा अंदर तक अच्छे से गल जाएगा ना, तो इसका भरता बनाने में बड़ी आसानी होगी। फिर मैंने दोबारा देखा था तो इनका साइड ना हमेशा चेंज करते रहना है, हर तरफ पलट पलट के सेकना है ताकि अच्छे से ये अंदर तक अच्छे से पक जाए बैगन। तो बस यहाँ टमाटर मुझे लगा था कि अच्छे से पक गया है तो बस इसे निकाल लिया है। चेक भी कर रही थी और इसका छिलका अब आराम से निकल जाएगा और पल्प बहुत ही बढ़िया निकलता है इसका। और यहाँ दो आलू भी चढ़ाए थे मैंने और ये आलू के साथ ही ये भरता बहुत अच्छा लगता है। आलू की मात्रा ज़्यादा भी कर सकते हैं आप अपने हिसाब से, वैसे आलू की मात्रा ज़्यादा करो तो अच्छा ही लगता है, पर मैं इतना आलू खाती नहीं, आपको तो पता ही है। और मुझे वापस से मोटा नहीं होना, इसलिए दो ही आलू डाले थे स्वाद के लिए बस। और यहाँ आटा लगा रही थी मैं, तो यहाँ पे नॉर्मल वीट फ्लावर लिया था, यानी गेहूँ का आटा, और इसमें डाला था मल्टीग्रेन्स जो आटा मेरे पास है ना वो डाल दिया था दो तीन चम्मच। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, ये तो मैं हेल्दी बनाने के चक्कर में डाला है, इसमें आप चाहो तो बिल्कुल गेहूँ का आटा ही इस्तेमाल करो बस, इससे भी अच्छा लगता है। इसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया था और इसका डो तैयार करके रख लूँगी ताकि आटा सेट हो जाए बढ़िया से। और इधर दाल भी मेरी हो ही गई थी और इधर मैं चटनी बनाने वाली हूँ। तो लिट्टी चोखे के साथ जब ये हरी हरी चटनी नहीं खाओ ना, तीखी वाली खट्टी खट्टी सी, तो मज़ा ही नहीं आता है। तो बस यहाँ पे जार ले लिया, इसमें दो एक टमाटर डाला है और लहसुन की दो चार कलियाँ और मिर्च जाएगी। और इसमें धनिया पत्ती तो मैंने आज ढेर सारी यूज़ करी है क्योंकि धनिया पत्ती का आज गज़ब का यूज़ होने वाला है। और ये बहुत ही बढ़िया धनिया थी, इसका स्वाद तो गज़ब का था, बिल्कुल देसी वाली थी। तो पत्ते पत्ते मैंने इसमें डाल दिए और कुछ डंठल और मोटे वाले हिस्से रख लिए हैं। ये चोखे में जाएगा यानी भरते में। और इसके बाद जो मसाला तैयार होगा ना पराठे का सत्तू वाला, उसमें भी जाएगा। तो बस इसे बारीक बारीक एकदम बारीक बारीक सा कट कर लिया है। लहसुन वगैरह इकट्ठा छील ली थी, प्याज छील के रख ली थी, अदरक वगैरह रख लिया था सब कुछ। और सबको मैं बारीक बारीक कट कर लूँगी। और फ़िलहाल तो चटनी बनाऊँगी, तो चटनी में जाएगा खटास के लिए यहाँ पे नींबू इस्तेमाल कर रही हूँ। टमाटर कम इस्तेमाल किया है। ये नींबू का ना जो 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 खट्टापन होता है ना बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ सारे के सारे बीज निकाल दूँगी ताकि ये बीज ना जाएँ इसमें, नहीं तो कड़वा हो जाएगा चटनी। और इन दो दो नींबू यूज़ नींबू इसलिए यूज़ कर रही हूँ, एक तो चटनी में जाएगा और जो सत्तू का मसाला तैयार करूँगी ना उसमें भी डालने वाली हूँ। आप उसमें चाहो ना कोई आपके पास पुराना आम का अचार हो, बड़ी वाली जो लाल वाली मिर्च आती है उसका हो, तो आप वो भी डाल के देखना, बहुत सही लगता है। तो बस यहाँ चटनी में डाल रही हूँ नींबू और उसके बाद नमक डाल करके बस इसकी बढ़िया सी चटनी बना लेनी है।
और इसमें एक दो बीज चले गए थे, वो हटा दिया। और इसके बाद मैं फिर से देख रही थी भरते को तो साइड चेंज कर दिए कुकर साइड में कर दिया है और बीच में भरता कर दिया। अब इसे मीडियम फ्लेम में मैं आराम से पकाऊँगी, क्योंकि ये बड़े बर्नर वाले में चढ़ा हुआ था ना तो जलने का डर रहता है। और कुकर सीटी मारेगा तो दाल, वो दूध में भी जाएगा तो दूध भी फटने का डर होगा। तो इसे अच्छे से पलट दिया है आराम से। ये एट्टी परसेंट कुक हो गया है, बस हंड्रेड परसेंट होने में पाँच मिनट ही बाकी है। और फिर इसी तवे में छोड़ दूँगी, नॉर्मल ये ठंडा हो जाएगा तो फिर निकाल करके इसको छील लेना है और बहुत ही बढ़िया भरता बनके तैयार होगा। और यहाँ मेरी चटनी भी बढ़िया सी बनके तैयार हो गई है और इसमें थोड़ा सा मैं पानी डालूँगी। सारा का सारा चटनी निकालने के बाद जार में हल्का सा पानी डाल करके पूरा जो भी है ना, कुछ भी छोड़ती नहीं हूँ मैं तो सब कुछ निकाल ही लेती हूँ। और निकालना भी चाहिए, इतनी मेहनत से बनाते हैं, क्यों छोड़ के बहा देना सिंक में, इससे अच्छा निकाल के खाओ। और थोड़ी पतली चटनी बनानी है इसकी, बहुत अच्छी लगती है, गाढ़ी गाढ़ी भी अच्छी लगती है, पर इसकी जितनी पतली चटनी रहती है ना उतना ही। और जो सत्तू का मसाला बनाने वाली हो ना, तो बस यहाँ पे मैंने हैंड ब्लेंडर में डाल दिया है। प्याज डाली है, थोड़ी सी अदरक डाली है और इसमें लहसुन डाली है। अदरक की मात्रा थोड़ी कम रखनी है और जस्ट डबल रखा है मैंने लहसुन की मात्रा। और बस इसे अच्छे से इसको बारीक बारीक सा आ, कर लेना है। आप चाहो तो हाथ से भी कर सकते हो और चाहो तो इस तरह से ब्लेंडर से कर लो तो इकट्ठा ही हो जाता है और आँख में आंसू भी नहीं आते हैं। तो सब कुछ निकाल लिया है एक भगोने में और मुझे खाना है अकेले, तो इसलिए उसी हिसाब से बनाया है। उसमें डाल दी है धनिया की पत्ती और धनिया की पत्ती के बिना तो ये बिल्कुल भी अधूरा है। और यहाँ पे डाल दिया है मैंने रोस्टेड जो चने होते हैं ना, वो उसका पाउडर रखा था। आप चाहो तो मार्केट में सत्तू के नाम से भी मिलता है। और इसमें डाल दिया है अजवाइन और इसमें जाएगा थोड़ा सा मगरल यानी कलौंजी भी बोलते हैं इसे, सब अलग अलग नाम से बोलते हैं अलग अलग जगह पे। बस इसे मसल के डाल देना है और इसमें जाएगा नींबू और यहाँ पे डाला है काला नमक और इसमें जाएगा पिंक सॉल्ट डाला है। आप वाइट सॉल्ट खा वाइट सॉल्ट खाते हो तो वो भी डाल सकते हो। और नींबू डालना है, नींबू आप अपने हिसाब से डालें जितना भी खट्टा खाना चाहते हैं। वैसे तो ये थोड़ा खट्टा ही अच्छा लगता है, खट्टा तीखा चटपटा सा मसाला बनता है। आप इसे सूखा भी खाओ ना बहुत बढ़िया लगता है। मैंने तो कई बार बच जाता है ना, जब ज़्यादा पराठे बनाने का मन नहीं होता तो मैं तो सूखा ही खा जाती हूँ। उसके गोल गोल लड्डू बना के खाओ, बहुत ही बढ़िया से लगते हैं। तो बस सब कुछ अच्छे से मिला लेना है। और इसमें डाला है हल्का सा सरसों का तेल। इसके बिना तो ये अधूरा है, पूरा कच्चा सरसों का तेल इस्तेमाल होता है इन ये जो ये बना रही हूँ ना, लिट्टी चोखा, लिट्टी पराठा, सॉरी।
पराठा और भरता। हाँ तो बस इसमें कच्चे सरसों का इस्तेमाल हो रहा है और इस कच्चे सरसों के तेल का जो इस्तेमाल होता है ना, उसका अरोमा बहुत ही बढ़िया लगता है। और यहाँ पे छौंक लगा रही थी दाल को तो नॉर्मल सा ही छौंक लगाया है यहाँ पे हींग और लहसुन और लाल मिर्च का तड़का लगाया है, इसमें थोड़ा सा जीरा डाला था। ये मेरा मतलब एक नॉर्मल सा तड़का ही रहता हमेशा और बच्चे बहुत अच्छे से खा लेते हैं। आज मैंने जीरा डाला है और कई बार बच्चे अभी देख रही हूँ एक दो बार डाल करके कि बच्चे खा ले रहे हैं तो बस धीरे धीरे करना, खाना सीखेंगे। तो बस ये आटा बढ़िया सा सेट हो गया था और मसाला रेडी था, खा के भी देखा था, मसाला एकदम बिल्कुल बहुत परफेक्ट बन के तैयार हुआ था। और आटे में भी आ, नमक है और मसाले में भी नमक है तो ये दोनों में नमक होना बहुत ज़रूरी होता है आटे में भी। नहीं तो ऊपर की लेयर आपको फीकी लगेगी अंदर आपको तेज़ लगेगा मसाला। तो बस इस तरह से मैंने लोइयाँ तैयार करी है और थोड़ा सा इसको हाथ से ही असार लिया था। जो भी आप अपनी भाषा में बोलते हो मैं तो असारना ही बोलती हूँ। और फैलाना जो भी बोलो और तवे में हल्का सा तेल लगा दिया था ताकि एकदम से चिपक ना जाए इसमें। और बस इसकी लोइयाँ तैयार कर ली थी स्टफिंग भर ली थी इसमें और बढ़िया से बना लेने हैं पराठे गोल गोल से और इसे अलट पलट करके चारों तरफ़ सेक लेना है, दोनों तरफ़, सॉरी चार तो होता नहीं, इसमें दो ही साइड होती है तो दोनों तरफ़ अच्छे से सेक लेना है। तो ये बढ़िया सा पराठा रेडी हो जाएगा, इस तरह से मैं सारे पराठे रेडी कर लूँगी। तो जो यहाँ भरता था ना, अच्छे से ठंडा हो गया था, हाथ भी जलने का कोई डर डर नहीं था। हल्का हल्का सा वार्म यानी हल्का हल्का सा गर्म ही था। तो बस इसे निकाल लिया है, बैगन के सारे छिलके निकाल लिए, बीज से चेक भी कर लिया कि कोई कीड़े वीड़े तो नहीं है। और हाँ इसमें जो बीज होते हैं ना, अगर आपको खाना नहीं पसंद है बैगन के बीज तो वो आप हटा सकते हो, बिल्कुल आसानी से निकल जाते हैं। अगर जो एकदम मतलब बहुत ही छोटा बैगन होता है ना, अभी मेच्योर नहीं रहता है तो उसके बीज से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, कई लोग को नुकसान भी करता है। तो जो बड़े बैगन होते हैं उसके बीज थोड़े बड़े होते हैं तो मैं कई बार निकाल देती हूँ। तो एक बैगन का निकाल दिया था और एक बैगन का रहने दिया था। तो यहाँ आलू, टमाटर, बैगन सबको अच्छे से छील लिया है और बस यहाँ पे डाला है अदरक, लहसुन, कच्चा ही डाला है और धनिया की पत्ती डाली है और हल्की सी मिर्च डाली थी, बहुत थोड़ी सी। और फिर मुझे याद आया बच्चे भी खाएँगे तो मैंने हटा दी थी। और फिर इसमें डाला है मैंने नमक और इसे आप चाहो तो हाथ से मसल लो, आप वैसे तो हर चीज़ हाथ से ही जितना स्वाद आता वो किसी चीज़ों में नहीं आता है। तो मैं तो हाथ का इस्तेमाल करती हूँ, आप चाहो तो चम्मच से या तो फिर मैशर किसी भी चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हो। और अच्छे से पूरा बारीक कर लेना है, मसल लेना है और इसमें भी जाएगा कच्चा सरसों का तेल। इसके बिना ये चोखा बिल्कुल भी अधूरा है, स्वाद ही नहीं आना है इसमें, है ना। और इसमें चाहो तो बिहार के स्टाइल में बनाओ, यूपी के स्टाइल में तो कच्ची प्याज भी कट करके डाल सकते हो। और इधर मेरा सब कुछ ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है, बच्चों के लिए पराठे भी रेडी हो गए थे।
घर का सारा काम निपटाया, बस अभी नहा धो के आ गई और बेटी भी स्कूल से आ गई है और हमारी थाली बन के तैयार है। तो जो सत्तू का पराठा वाला है ना, पराठे वाली थाली बन के तैयार है। इसके साथ ली ली हरी हरी चटनी, दाल चावल बच्चे खाएंगे और चोखा रेडी है। इसमें मिर्ची नहीं डाली है, डालने वाली थी पर फिर नहीं डाली कि बच्चे भी खाएंगे, इनको भी सिखाना है चोखा खाना। और दाल चावल के साथ चोखा ना इतना अच्छा लगता है कि गज़ब का लगता है, मतलब गज़ब का लगता है। तो बस हम लोग खाने जाते हैं और आप भी आ जाइए हमारे साथ, ट्राई करिए ये वाली थाली, बहुत अच्छी लगती है, बहुत बढ़िया लगती है। तो एक बार ज़रूर बना के देखना। फ़िलहाल अभी हम लोग खा
तो मैं यहाँ ट्राई कर रही थी, आ, सबसे पहले पराठा और चोखा खाया जो कि बहुत ही बढ़िया लग रहा था, और बच्चे पापड़ खा रहे थे, फिर इनको दाल चावल और सब कुछ खिलाऊंगी। तो आज का ये रेसिपी वाला ब्लॉग आप लोगों को I hope अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड फैमिली में शेयर करना, लाइक करना और कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलना। Bye bye.